चलो आज बनाएंगे स्विस क्रीमी रोल। आधा कप मैदा और आधा कप से कम चीनी ले लेंगे और एक चम्मच बेकिंग पाउडर, एक चम्मच बेकिंग सोडा, एक पूरा चम्मच कोको पाउडर और आधा कप दूध डाल देंगे। फिर मिक्स करेंगे। उसके बाद दो चम्मच ऑयल, एक चम्मच सिरका डाल देंगे। आप ये बिल्कुल ऐसी रेसिपी बनाएंगे तो आपको रिजल्ट हंड्रेड परसेंट मिलेगा। अब हम पैन को ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और इस तरह से हमने पतला बैटर बनाना है। इस पैन केक को आपने जस्ट सिक्स मिनट के लिए बेक करना है। अब ये तैयार है। बटर पेपर के अंदर इसको रोल करके पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। उसके बाद रोल को खोल लेंगे। इसके ऊपर कोई भी क्रीम लगाकर दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। ठंडा करने के बाद इसकी कटिंग कर लेंगे और ये इतना क्रीमी और अच्छा बना था। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें।